नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, जब से व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी आई है उसके बाद से जो आपका डेटा है वो थोड़ा सुरक्षित नहीं रहेगा, क्योंकि दोस्तों उस प्राइवेसी पॉलिसी में बताया गया है कि आपका जो भी डेटा है वो व्हाट्सएप का डेटा वो फेसबुक के साथ शेयर किया जाएगा। तो दोस्तों इसलिए अब जो यूज़र्स है वो व्हाट्सएप से किनारा कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों आपका डेटा है कि आप नहीं चाहते कि किसी के साथ भी आपका डेटा है वो शेयर किया जाए, क्योंकि दोस्तों आपके जो भी स्टेटस वगैरह फ़ोटोज़ वगैरह है वो जो है अब आपकी जो है फेसबुक के साथ शेयर की जाएगी, ऐसा बताया जा रहा है नई पॉलिसी के द्वारा। तो दोस्तों वो नई पॉलिसी है वो आपको एग्री करनी पड़ेगी, अन्यथा आप जो व्हाट्सएप का यूज़ है वो नहीं कर सकते। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको यहाँ पे बताने जा रहे हैं एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जो व्हाट्सएप का alternative है, क्योंकि दोस्तों उस एप्लीकेशन के बारे में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क, जिन्होंने अभी जेफ बेजोस को पीछे छोड़ दिया है, उन्होंने भी अपने ट्विटर के अकाउंट से जो जानकारी दी है कि वो भी है जो signal app का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों signal app एक बिल्कुल आपके लिए सुरक्षित ऐप है, वो आपका डेटा है वो बिल्कुल सुरक्षित रखता है। और दोस्तों उस एप्लीकेशन का यूज़ है आप व्हाट्सएप की तरह ही जो है चैटिंग और अन्य जो व्हाट्सएप की तरह आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं कि आप signal app का यूज़ कैसे कर सकते हैं और उस पर आपको यहाँ पे कैसे अकाउंट क्रिएट करना है। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे चैनल पे काफ़ी यूजफुल कंटेंट है वो देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों हम आपको यहाँ पे बताने जा रहे हैं कि signal app का यूज़ कैसे करेंगे, आपको यहाँ पे पूरा डिटेल में बताएंगे। तो दोस्तों चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ।
तो दोस्तों आपको यहाँ पे signal app को यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले अपने गूगल प्ले स्टोर से सिग्नल प्राइवेट मैसेंजर इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। और दोस्तों डाउनलोड करने के बाद में आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हो, आपसे कुछ सबसे पहले आपको यहाँ पे टेक प्राइवेसी विथ यू यानी आपकी जो सिक्योरिटी है वो आपकी इसमें सुरक्षित रखी जाएगी, आपको इसमें कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपसे कुछ परमिशंस मांगी जाएगी, आप उसमें चाहो तो आप उसमें अलाउड कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे ही आप परमिशंस अलाउड करते हो उसके बाद में आपको यहाँ पे इंटर योर फ़ोन नंबर, आपको यहाँ पे फ़ोन नंबर है आपको यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। तो दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद में आपका अकाउंट है वो वेरीफाई कर दिया जाएगा। जैसे ही आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाता है आप यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में पहुँच जाओगे, यानी आपका अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। आपको यहाँ पे नेक्स्ट में आपको अपना नेम सेलेक्ट करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पे लास्ट नेम ऑप्शनल है, आप चाहो तो यहाँ पे आपको फिल कर सकते हैं। इसके बाद में आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक क्लिक करते हो आपको यहाँ पे एक फोर डिजिट का पिन मांगा जाएगा। दोस्तों उसमें आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे कोई भी फोर डिजिट का पिन है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ पे दो बार फोर डिजिट का पिन मांगा जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हो आपका यहाँ पे फोर डिजिट का जो पिन है वो क्रिएट हो जाएगा।
तो दोस्तों पिन क्रिएट होने के बाद में आपको हम यहाँ पे बताने वाले हैं कि कैसे आप जो इस signal app का यूज़ है वो कैसे आप है जो कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे पहले एक ऑप्शन आपको यहाँ पे नज़र आएगा कि use a default SMS app. आप इसको डिफ़ॉल्ट एसएमएस ऐप भी दोस्तों आप बना सकते हैं, क्योंकि आपके जो मोबाइल में जो एसएमएस आते हैं वो भी आप इस मोबाइल इस एप्लीकेशन में है जो आप जो है देख सकते हैं। तो दोस्तों अब इस प्रकार से आपको कुछ ये आपको यहाँ पे नज़र आएगा। तो दोस्तों आप जैसे इस पेंसिल के आइकन पे आप यहाँ पे टेप टैप करोगे तो दोस्तों आप जैसे इस पेंसिल के आइकन पे टैप करोगे आपको यहाँ पे सबसे ऊपर में इंटर नेम और नंबर, आप जो है अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट है उनके जो नंबर है आप यहाँ से सर्च कर सकते हो। यदि आप कॉन्टैक्ट लिस्ट के नंबर सर्च नहीं करते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक शो कॉन्टैक्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे नज़र आएगा, वहाँ से आप जो अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट है वो आप चेक कर सकते हो। तो दोस्तों इसके अलावा यदि आप किसी को भी मैसेज करते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक सबसे ऊपर में आपको यहाँ पे जो अपना सिग्नल का जो लोगो यहाँ पे नज़र आ रहा है, आप यहाँ पे ऊपर देख रहे हैं, आप यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो दोस्तों आपकी जो भी प्रोफाइल है वो आपको यहाँ पे शो कर दी जाएगी। तो दोस्तों आप आप ऊपर में यहाँ टैप करोगे आपकी प्रोफाइल जो भी है वो आपको यहाँ पे शो कर दी जाएगी, आपकी प्रोफाइल और आपका नेम, और आप चाहो तो दोस्तों आप यहाँ पे फ़ोटो भी लगा सकते हो। इसके अलावा आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा एसएमएस, जो S M S and M M S, इसको आपको दोस्तों ऑफ ही रहने देना है। यदि आप इसको ऑन कर, इसको आप यदि ऑन करते हो तो दोस्तों आपका ये जो signal app है वो डिफ़ॉल्ट मैसेजिंग जो ऐप है वो बन जाएगा, यानी आपके जो ऑफलाइन एसएमएस आते हैं फ़ोन में वो भी इस एप्लीकेशन में आने शुरू हो जाएंगे यदि आप इसे ऑन कर देते हो तो। इसके अलावा दोस्तों इसके नोटिफिकेशन है वो आप इसमें ऑन कर सकते हो। इसके अलावा यदि आप इसकी प्राइवेसी है वो आप इसमें स्क्रीन लॉक ऑफ है, जैसे जो रजिस्ट्रेशन लॉक ऑफ है, इसमें आप है जो ऑन ऑफ प्राइवेसी है आप इसमें अपने अनुसार वो कर सकते हो। इसके अलावा नीचे में आपको यहाँ पे जो इसकी थीम्स वगैरह है, जो लैंग्वेज सिस्टम, इसमें आप है जो सेट कर सकते हो। इसके नीचे में दोस्तों आपको यहाँ पे एक चैट्स एंड मीडिया का ऑप्शन मिलेगा, जिसके अंतर्गत आपको यहाँ पे चैट्स एंड मीडिया जो भी आपकी फ़ोटो आप डाउनलोड वगैरह करते हैं तो आप किसके द्वारा करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे सब कुछ डिटेल में आपको यहाँ पे इसमें मिल जाएगा कि आपको किस प्रकार के जो रखना है, फ़ॉन्ट साइज़ रखना है मैसेजिंग का, और उसी प्रकार से दोस्तों आपको जैसे व्हाट्सएप में आपको यहाँ पे देखने को मिलता था। इसके अलावा नीचे स्टोरेज का ऑप्शन है, जिसमें आप देख सकते हैं कि आपने कितना स्टोरेज किया है फ़ोटोज़ एंड वीडियो का। तो दोस्तों इस प्रकार से जो आप इसमें देख सकते हो। तो दोस्तों जैसे ही आप इसमें किसी को भी एसएमएस करना चाहते हो तो जैसे मैं आपको यहाँ पे जैसे मैं किसी के पास भी जैसे एक एसएमएस कर रहा हूँ, जैसे कोई भी ऐसे जैसे मैंने एक कोई नंबर सेलेक्ट किया, ये नंबर सेलेक्ट किया, अब मैं यहाँ पे इसमें एसएमएस करता हूँ हाई लिख के, तो मैंने एक एसएमएस जैसे सेंड कर दिया है। तो दोस्तों अब इस एसएमएस में आपको यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन भी आपको यहाँ पे नज़र आएगा। जैसे ही आप यहाँ पे थ्री डॉट पे आपको यहाँ पे क्लिक करना, आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पे एक एसएमएस जो सबसे ऊपर में एक ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा डिसअपियरिंग मैसेज का। तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे डिसअपियरिंग मैसेज पाँच सेकंड, दस सेकंड, तीस सेकंड, जिसमें आप जितना आप सेलेक्ट करोगे और आप ओके करोगे तो दोस्तों इसका मतलब आपका जो आपने मैसेज सेंड किया है वो उस टाइम के बाद वो ऑटोमेटिकली है जो डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों इसका एक बहुत अच्छा ऑप्शन ये भी है। तो दोस्तों इस प्रकार से है जो आपको यहाँ पे signal app का यूज़ है वो व्हाट्सएप की तरह ही बिल्कुल आप जो कर सकते हैं। और दोस्तों इस एप्लीकेशन के माध्यम से आप जो चैटिंग कर सकते हैं और दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को अपना वो है व्हाट्सएप का alternative के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको यहाँ पे signal app के बारे में बताया है कि आप किस प्रकार से signal app का यूज़ है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।